हमारे साथ इस वक्त पूर्व सांसद सतपाल जैन जी मौजूद हैं, जिनको एक नई उपाधि दी गई है। तीसरी बार उन्हें additional solicitor general of India बनाया गया। तो क्या कहना है उनका, आइए जानते हैं।
मैं देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और गृह मंत्री श्री अमित शाह जी का, पार्टी के अध्यक्ष नड्डा जी का, कानून मंत्री रविशंकर जी का बहुत आभारी हूँ, जिन्होंने पुनः अपने आप मेरे में विश्वास व्यक्त किया है और पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट में मुझे पुनः तीसरी बार एडिशनल सॉलिसिटर जनरल की जिम्मेवारी निभाई है।
जी।
मैं समझता हूँ कि ये अपने आप में उनका विश्वास जीतना बहुत बड़ी बात है और मुझे पूरा विश्वास है कि भगवान मुझे इतनी शक्ति बल देगा कि मैं अपनी ज़िम्मेदारी का आने वाले तीन सालों में भी पूरी ईमानदारी और ध्यानदारी से निर्वहन कर पाऊँगा।
सर, अगर बात की जाए, आप सांसद भी रहे हैं और लगातार तीसरी बारी आप सॉलिसिटर बने हैं, तो क्या कहना चाहेंगे, कैसा महसूस कर रहे हैं?
देखिए, जीवन के हर दौर से गुजरा हूँ, पब्लिक लाइफ में भी रहा हूँ, वकालत भी चालीस साल से कर रहा हूँ, पंजाब यूनिवर्सिटी में रहा हूँ, लोकसभा में रहा हूँ। अपनी तरफ से एक ही प्रयास किया है कि ज़िंदगी के जिस मर्ज़ी दौर से गुजरें, जहाँ से भी जाए, जहाँ भी जो काम मिले उसको ईमानदारी से करें। पार्लियामेंट में था तो पार्लियामेंट में चंडीगढ़ के मुद्दे पूरे उठाए, यूनिवर्सिटी सेनेट में था तो हर विषय पर अपनी जो भी राय महसूस हुई वो रखी। अब अदालतों में वकालत कर रहा हूँ, अब भारत सरकार की वकालत कर रहा हूँ, तो जो जो भारत सरकार का पक्ष है उसको पूरी ज़ोर से बा आवाज़ बुलंद कोर्ट में रखने का काम कर रहा हूँ। इसलिए मुझे खुशी इस बात की है कि ज़िंदगी के जिस दौर से भी गुजरा हूँ, संतोषजनक व्यवहार के साथ में गुजरा।
तो सर, लगा, अगर बात की जाए लगातार कोरोना संकट भी बढ़ता जा रहा है, तो लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं?
देखिए, ये पिछले चार पाँच महीने में जो एक नई बहुत ही नामुराद बीमारी आई है, ये बहुत ही ख़तरनाक बीमारी है। इस समय पचास लाख से ऊपर लोग दुनिया में इससे प्रभावित हो चुके हैं, चार पाँच लाख मर भी चुके हैं और किसी ने इसको देखा नहीं है। इसके सामने सारे लोग फेल हैं, डॉक्टर भी फेल हो गए, साइंस भी फेल हो गई, ज्योतिषी भी फेल हो गए, तांत्रिक भी फेल हो गए, सब फेल हो गए और अभी तक इसका असर कम नहीं हुआ है। श्री नरेंद्र मोदी जी ने बड़े साहस के साथ जो पहले जनता कर्फ्यू और फिर लॉकडाउन करके देश को बचा लिया है, अगर उस समय वो कदम ना उठाए होते तो शायद हमारी हालत भी इटली जैसी या अमेरिका जैसी होती। अभी भी इसका जो कहर है वो कम नहीं हुआ है, हालांकि जितनी तेज़ी से बढ़ सकता था उसको सरकार ने रोका है। मेरा लोगों से इतना ही कहना है कि ये ऐसी चीज़ है जिसमें बचाव ही बचाव है। एक बार अगर आ जाता है तो फिर इलाज तो इसी पे निर्भर करता है कि आपका शरीर उसका कैसे मुकाबला कर पाएगा। मेरा सबसे इतना ही निवेदन है, सुरक्षित रहें, घर में रहें, जो जो प्रिकॉशंस हैं सबका पालन करें, कोई भी किसी किस्म की लापरवाही ना रखें। बाहर जाएं तो मास्क लगा के जाएं, बाहर जाएं तो जो डिस्टेंस है वो मेंटेन करें। जो सोशल डिस्टेंसिंग इनफैक्ट सही शब्द नहीं है, सही शब्द तो फिज़िकल डिस्टेंसिंग है, ताकि एक, एक दूसरे से कोरोना जा ना सके। इसलिए जो जो भी प्रिकॉशंस हैं, खाने पीने की, इम्यूनिटी की, एक्सरसाइज की, प्रिकॉशन की, घर में रहने की, उसका पालन करें। जितना स्वयं को बचा कर रखेंगे उतना बचेंगे, और जितनी लापरवाही करेंगे तो उसका परिणाम खतरनाक भी हो सकता है।
तो ये थे हमारे साथ पूर्व सांसद सतपाल जैन जी, जिनको लगातार तीसरी बार additional solicitor general of India बनाया गया है। चंडीगढ़ से कैमरामैन मनीष कुमार के साथ अजीत कुमार झा की रिपोर्ट।